गोथकपुर नाम के एक गाँव में शंकर और रजनी नाम के पति पत्नी रहते थे। वे दोनों जंगल से लकड़ी तोड़कर पास वाले गाँव में बेचा करते। उन्हीं पैसों से अपना परिवार चलाया करते थे। अपने बच्चे कीर्ति और बालू की बहुत अच्छे से परवरिश करते थे। उस गाँव से दूसरे गाँव पहुँचने के लिए एक छोटा सा ब्रिज बनाया हुआ था। गाँव वाले उसी ब्रिज के सहारे दूसरे गाँव पहुँचा करते। यूँ अपने काम कर लिया करते। यूँ ही दिन बीत रहे थे। हर रोज की तरह शंकर और रजनी जंगल से लकड़ियाँ काटकर गाँव की ओर चल रहे थे। गाँव पार करने के लिए जैसे ही वो ब्रिज पे चलने लगे, ब्रिज अचानक टूट गया और वो दोनों पानी में गिर गए। ब्रिज के टूटने से लकड़ियाँ उनके सर पे लग गई और उन दोनों को बहुत गहरी चोट लगी, जिस वजह से वो ऊपर नहीं आ पा रहे थे। उस समय आसपास भी कोई नहीं था जो उनकी सहायता कर पाता। कुछ समय बाद एक आदमी ने उन्हें देखा। आओ आओ, कोई आओ यहाँ पर, जल्दी से, शंकर और रजनी यहाँ मरे पड़े हैं। तुरंत वहाँ कुछ लोग इकट्ठे हुए और उन दोनों को पानी से बाहर निकाला। लोगों ने जान लिया कि वो दोनों आखिरी साँसें गिन रहे थे, अभी मरे नहीं थे, इसलिए तुरंत उन्हें अस्पताल ले गए। अस्पताल पहुँचते ही कुछ ही समय में शंकर चल बसा और रजनी कोमा में चली गई थी। इस बात की खबर लगते ही दोनों बच्चे उनके पास आए। माँ बाप को इस तरह देखकर वे दोनों बहुत ज़ोर से विलाप करने लगे। माँ, बाबूजी, जल्दी उठिए ना, हम यहाँ से चलते हैं। बाबा, चलिए ना माँ। यूँ रोते हुए दुखी हो रहे थे। आसपास के लोगों ने उनका अंतिम संस्कार कर दिया। रजनी कोमा में ही थी। बच्चे अपने पिता से तो बेसहारा हो चुके थे, लेकिन अब माँ की तरफ़ से भी कोई जवाब न आने की वजह से वो दोनों सहम गए थे। दूसरी ओर ब्रिज के टूट जाने की वजह से लोगों को तैर कर ही गाँव पार करना पड़ रहा था। पर यूँ रहते रहते नदी में चक्रवात आ जाया करता, जिससे सारे लोग उसमें डूबने लगे थे। गाँव वाले सभी इस समस्या को सुलझाने के लिए गाँव के मुखिया नरेंद्र के पास गए। नरेंद्र जी, सोचा नहीं था कि ऐसी परिस्थिति आएगी। अगर आपने अभी ब्रिज नहीं बांधा तो चक्रवात में लोगों का मरना तय है। और तो और वाहनों के लिए आना जाना भी मुश्किल हो रहा है। गाँव पार कर नहीं जाएँगे तो काम कैसे होंगे? आप जल्दी ही ब्रिज को बांधने का काम शुरू कीजिए, वरना बहुत दिक्कतें हो जाएँगी। बिल्कुल, हम बहुत जल्द इस काम को शुरू करते हैं। दो दिन बीत जाते हैं। गाँव के मुखिया ने लोगों से चंदा इकट्ठा करना शुरू किया। गाँव वालों ने भी चंदा में हाथ बटाकर ब्रिज के निर्माण में सहभागी हुए। सभी ने चंदा इकट्ठा किया और उन पैसों को मुखिया के हाथ सौंप दिया।
नरेंद्र ने उन पैसों को सुरक्षित रखा और उस काम को शुरू करवाने में लग गया। एक दिन गांव का नामी चोर मुखिया के घर में चोरी करने आया। लोगों के चंदा को इकट्ठा किया हुआ पैसा उठाकर वहां से चला गया। आहट सुनकर मुखिया जाग गया। चोर चोर! यूं आवाज लगाने लगा। नरेंद्र ने चोर को पकड़ा। चोर ने उसे इतने जोर से धक्का मारा कि वो जाकर फर्श पर गिर गया। सर पर गहरी चोट लगने की वजह से वो वहीं पर चल बसा और चोर वहां से भाग गया। अगले दिन गांव के सभी लोग नरेंद्र के मौत के बारे में बात कर रहे थे। यूं ही दिन बीत रहे थे। लोगों को आज तक पता नहीं चला था कि हत्या किसने की। अब किसी के पास पैसे नहीं थे। सभी फिर से काम पर लग गए। यूं काम कर सभी ने पैसे फिर से इकट्ठा किए और ब्रिज तैयार करने की सोच ली। ब्रिज का काम होने तक लोग नदी का ही सहारा लेने लगे, लेकिन चक्रवात में फंसकर वो मर जाया करते। इसी डर के साथ दिन बीत रहे थे। दूसरी ओर कीर्ति और बालू के माँ के इलाज में पैसे खत्म हो चुके थे। अब उनके पास भी पैसे नहीं थे, इसलिए रोते हुए, अब हमें क्या करना चाहिए? माँ ठीक हो, इसके लिए हमें पैसे चाहिए होंगे, अब क्या करें? यूं रोते हुए दुखी हो रहे थे। वो दिन बीत जाता है। कीर्ति और बालू ने सोचा कि अब वो दोनों भी लकड़ियां तोड़कर बेचेंगे और उनसे पैसे बनाएंगे। उस दिन उन दोनों ने लकड़ियां तोड़कर पास वाले गांव में बेचने की सोची। दोनों किनारे पर आए, नदी पार कर अगले गांव जाने की सोच लेते हैं। पर उनसे पहले एक आदमी नदी पार करने की कोशिश कर रहा था, जो उस चक्रवात में फंसकर बचाओ बचाओ कर चिल्लाने लगा था। उसकी ये हालत देखकर कीर्ति और बालू बहुत घबरा गए। वो नदी में नहीं गए, वहीं खड़े रहे। यूं ही दिन बीत रहे थे। काम नहीं बन रहा था। गांव के सभी निस्सहाय हो गए थे। तभी कीर्ति और बालू को एक उपाय सूझा।
दीदी, बांस की लकड़ियों से हम ब्रिज बनाएंगे।
ऐसे दोनों ने तय किया। अगली सुबह दोनों ने बांस की लकड़ियां इकट्ठा की। जितना भार उठा पाते उतनी बांस की लकड़ियां वो दोनों नदी के किनारे ले गए। कीर्ति और बालू ने मिलकर बड़े पत्थर, रस्सी और बांस की लकड़ियां इकट्ठा की।
दीदी, मैं नदी के दोनों किनारों पर खुदाई बार ठोक कर उसे रस्सी बांध देता हूँ। जैसे हमने सोचा था वैसा ब्रिज हम बना सकते हैं। अगर चक्रवात आया भी तो आप रस्सी पकड़कर मुझे खींच सकती हो, मैं बहने से बच जाऊंगा।
ऐसे बालू ने कहा। कीर्ति मान गई। अपना ध्यान रखना बालू। ऐसा कहकर बालू ने दोनों किनारों पर खुदाई बार लगा दी और बीच में रस्सी बांध दी। बालू ठीक ठाक दूसरे किनारे पहुंच गया तो कीर्ति ने गहरी सांस ली। फिर दोनों ने दोनों किनारों से ब्रिज का बांधना शुरू किया। एक ओर से कीर्ति तो दूसरी ओर से बालू ब्रिज बनाने लग जाता है। दोनों ने एक एक कर बांस की लकड़ियों को उस ब्रिज में फंसाकर बहुत मजबूती से बांधने लगे। इस तरह बड़ी मेहनत कर दोनों ने ब्रिज का निर्माण कर लिया। गांव के सभी लोग ये देखकर चौंक गए।
सराहना में गांव वालों ने कहा, तुम दोनों ने बहुत बड़ा काम किया है, कई लोगों को मरने से बचाया है। तुम्हारे इस बड़े काम के लिए तुम्हें इनाम मिलना चाहिए। ऐसा कहकर हर किसी ने थोड़े थोड़े पैसे उन्हें दिए। कीर्ति और बालू बहुत खुश हुए और उन पैसों से माँ का इलाज कराया। अब गांव के सभी लोग ब्रिज के सहारे अपने सारे काम पूरे कर खुश रहने लगे। कीर्ति और बालू भी लकड़ियों को बेचकर पैसे बनाते और अपनी माँ का इलाज कर रहे थे। कुछ दिनों बाद माँ को होश आया। कीर्ति और बालू खुश होकर अपने माँ के गले लग गए। बालू और कीर्ति भाई बहन थे। वे दोनों बहुत गरीब थे। कृष्णापुर नाम के एक गांव में रहा करते थे। बालू और कीर्ति भीख मांगकर अपना पेट भरा करते थे। इसी तरह उनकी जिंदगी चल रही थी। यूं ही एक दिन वे दोनों भीख मांग रहे थे। एक बूढ़ी औरत अपने हाथ में बैग लिए अचानक सड़क पर गिर पड़ी। उसे देखकर कीर्ति और बालू, जल्दी चल, वो दादी नीचे गिर गई है, ऐसा कहकर तुरंत उसके पास जाकर उसे उठाते हैं। बहुत धन्यवाद तुम दोनों का बच्चों। इस तरह उनका आभार मानने लगी। माई, आप कहाँ जा रही है मुझे बताइए, मैं आपका बैग उठा लेती हूँ। ठीक है बेटा, चलो मेरे साथ। ऐसा कहकर बूढ़ी ने उन्हें रास्ता बताया। वे उसका सामान उठाकर उसके पीछे चलने लगे। घर पहुंचकर उसने पैसे दिए और कहा, तुम दोनों जानते हो मैंने तुम्हें पैसे क्यों दिए? हम भीख मांगते हैं ना माई, इसलिए आपने हमें दिए होंगे। ये सुन वो जोर से हंसने लगी। <laughs> मैंने उसके लिए नहीं दिए, तुम दोनों ने मेहनत की, इसके बदले में दिए। मेरे कहने का ये मतलब है कि तुम्हें भीख मांगने की जरूरत नहीं। जो भी छोटा काम तुम कर सकते हो करके पैसे कमाओ, समझ गए ना? उस पर बच्चे भी मान गए। वो सब तो ठीक है, पर तुम्हारे माता पिता नहीं हैं? नहीं, हमारे माता पिता बहुत पहले गुजर गए। उनकी बातें सुन बूढ़ी दादी दुखी हुई और उन्हें वापस भेज दिया। कुछ दो महीने के बीतने के बाद उन दोनों ने लकड़ियां तोड़कर उन्हें बाजार में बेचना शुरू किया। लीजिए लीजिए, केवल पच्चीस रुपए में लकड़ियां लीजिए। यूं आवाज लगाकर बेचने लगे। तभी वहां पर वो बूढ़ी आई। शाबाश बच्चों, जैसे मैंने कहा वही कर रहे हो। अच्छा, एक और बात बताती हूँ, करोगे? ठीक है माई, आप जैसा कहोगे करेंगे। गरीबी से लड़ने का एकमात्र शस्त्र है विद्या। अगर तुम दोनों पढ़ने लगोगे तो पूरी दुनिया तुम्हारे मुट्ठी में होगी। अगर तुम खूब मन लगाकर पढ़ोगे तो तुम्हारी प्रगति होगी और तुम दोनों गरीबी से बाहर आ सकते हो। पर माई, पढ़ने के लिए हमारे पास पैसे तो नहीं है।
बेटा बालू, तुम लड़के हो, अगर कपड़े ढंग के ना हो तो लंगोट पहनकर भी बाहर निकल सकते हो, पर लड़कियों का ऐसा नहीं होता। लड़कियां घर की इज्जत होती है। अगर घर की लड़की पढ़ेगी तो घर की कई तरह से मदद कर पाएगी। तुम मेहनत कर उसे पढ़ाओ, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। ऐसा कहकर कुछ रुपए दिए और वहां से चली गई। उस बूढ़ी औरत के कहे मुताबिक बालू ने सोचा कि अब वो दीदी को पढ़ाएगा। दिन बीतने लगे। कीर्ति अब स्कूल जाने लगी। बालू जंगल में जाकर लकड़ियां तोड़ता और उसे बेचकर पैसे कमाया करता था। उन पैसों से कीर्ति की पढ़ाई और उनका गुजारा हो जाता था। यूं ही दिन बीते। एक दिन कीर्ति स्कूल न जाकर घर वापस लौटी। बालू ने उसे देख पूछा, दीदी क्या हुआ? तुम इस तरह स्कूल से वापस क्यों लौटी? बालू, स्कूल यहाँ से बहुत दूर है ना, पहुँचते पहुँचते देर हो रही है और गेट बंद हो रहा है, इसलिए मुझे वापस लौटना पड़ा। दीदी, अब से मैं घर का काम खुद कर लूँगा, तुम जल्दी से स्कूल जाया करो। बालू, वैसे ही तू मेरे लिए बहुत कुछ कर रहा है, अगर अब घर के भी काम तू करने लगेगा तेरे ऊपर बहुत भार पड़ जाएगा। मैं सुबह जल्दी उठा करूँगी। ऐसे कीर्ति ने कहा। अगली सुबह से कीर्ति बहुत जल्दी उठकर घर के सारे काम करने लगी। उसके बाद ही वो स्कूल जाया करती। कीर्ति किताबों का बोझ कंधे पर उठाकर बहुत दूर तक चला करती। बालू ने ये देखकर सोचा कि उसे अपने बहन के लिए कुछ करना चाहिए। फिर बालू ने बांस की लकड़ियां और मिट्टी से एक साइकिल बनाई। ये देखकर कीर्ति बहुत चौंक गई। तब बालू ने कहा, दीदी, ये मैंने बहुत मेहनत से बनाई है, अब तुम इस साइकिल पर स्कूल जा सकती हो। ये देखकर कीर्ति बहुत खुश हुई। भाई, तू मेरे लिए कितना कुछ करता है, अगले जन्म में तेरी माँ बनकर मैं ये ऋण चुकाऊंगी। ऐसा कहकर दुखी होकर रोने लगी। अब अगली सुबह उसे जल्दी उठने की कोई ज़रूरत नहीं थी, झटपट से काम करने की कोई ज़रूरत नहीं। देर से जागकर घर के सारे काम कर साइकिल पर स्कूल जाया करती। यूं ही दिन बीत रहे थे। रविवार के दिन कीर्ति भी बालू के साथ जाकर लकड़ियां तोड़कर लाया करती। उन्हें बेचने के बाद शाम में दोनों घर वापस लौटते। उन्हें रास्ते में बच्चे खेलते हुए दिखाई दिए। उन्हें देखकर दोनों के आंखों में आंसू छलके। हमारी जिंदगी जिम्मेदारियां और दुखों से ही भरी है। हम ये भूल चुके कि हम अभी बचपन में हैं। खेल कूद से कोसों दूर हैं। मुझे तो याद भी नहीं कि हम पिछली बार कब खेले होंगे। यूं सोचते हुए वो दोनों वहां से गुजर रहे थे। दीदी, आज के बाद हम रविवार के दिन कोई काम नहीं करेंगे, अब से हम खेला करेंगे। ऐसा कहकर साइकिल को एक पहिया बांध दिया। दीदी, तुम इस पहिए पर बैठो और मैं साइकिल चलाता हूँ, तुम्हें बहुत मजा आएगा।
कीर्ति ने हाँ कहा और वो पहिए पर बैठ गई। बालू साइकिल चलाने लगा। कीर्ति उस पहिए पर मज़े करने लगी। वो भाई बालू से कहने लगी कि और तेज़ी से चलाओ, उसे बहुत मज़ा आ रहा है। इस तरह खेल कूद कर वे दोनों अपने दुखों को भूलते रहे। हर रविवार के दिन इसी तरह दोनों खेलते कूदते मस्ती करते और दुखों से दूर रहने लगे। यूँ ही दिन बीतने लगे। वो बूढ़ी औरत कभी कभार उनसे मिलने आया करती, उन्हें धीरज देकर कुछ पैसे देकर जाया करती। कीर्ति और बालू रविवार के दिन खेलने के बाद समय बचने पर पढ़ा करते। कीर्ति अपने भाई बालू को पढ़ाया करती थी। इस तरह कीर्ति का हर रोज स्कूल जाना, घर लौटने के बाद भाई को पढ़ाना और बचे हुए समय में खेलना, ये सब चल रहा था। इस तरह वे दोनों मन लगाकर पढ़ते, खेलते और खुशी से रहने लगे।